एनएमटीवी को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल आइकॉन और पाएं मुंबई, Navi Mumbai एवं बॉलीवुड की ताज़ा तरीन खबरें। कोविड 19 की समस्या से आज पूरा देश जूझ रहा है। Navi Mumbai के अधिकतर क्षेत्र आज कोविड के चलते प्रभावित हुए हैं। कोरोना वॉरियर्स रोजाना अपनी जान की परवाह ना करते हुए ये सोचकर बाहर निकलते हैं कि मनुष्य की जान बचाने की जंग में उनकी हार ना हो पाए। Navi Mumbai में भी कोरोना वॉरियर्स ने कोविड 19 को मात देने के लिए विधायक GaneshNaik के नेतृत्व में एक योजना बनाई है। विधायक GaneshNaik ने हमेशा से ही कोविड महामारी से लड़ने वाले योद्धाओं का मनोबल एवं साहस बढ़ाने का प्रयास किया है। GaneshNaik के माध्यम से कोरोना को मात देने के उद्देश्य से जो भी पहल की जा रही है उसे अपने अंजाम तक पहुंचाने का काम ऐरोली के पूर्व विधायक Sandeep Naik के माध्यम से किया जा रहा है। Marilyn Ravi के साथ पूर्व विधायक Sandeep Naik के हुए विशेष मुलाकात में उन्होंने किसी भी प्रकार का पद ना होते हुए भी उनके माध्यम से किए गए सामाजिक कार्यों का सफर, कोविड जैसी स्थिति में उनकी प्राथमिकता एवं जनता के नेता के रूप में उनकी प्राथमिकता बयां की।
Good evening sir. Sir, दो टर्म विधायक के तौर पर काम करने के बाद आज आप विधायक पद पर नहीं है, आप कैसा महसूस कर रहे हैं?
देखिए कि, अ, Navi Mumbai में सामाजिक क्षेत्र में काम करते समय मुझे Navi Mumbai से कॉरपोरेटर तौर पे मैं चुन के फ-, फर्स्ट टाइम गया। कॉरपोरेटर होने के बाद एक एरिया का रिप्रेजेंटेशन हम शहर के स्तर पे करते हैं और उस समय दो साल के बाद में मैं Navi Mumbai का स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन बना। तो उस समय एक वार्ड की समस्याएं और पूरे शहर की समस्या, पूरे शहर का अर्थनीति, उसमें बजट, बजट के हेड्स, नए काम, नए प्रोजेक्ट्स, तो ये मेरे लिए उस समय वो अनुभव एक नया अनुभव था। उसके बाद में मेरा नगर सेवक और स्टैंडिंग कमेटी का टेन्योर ख़त्म नहीं होता है, तभी मैं फर्स्ट टाइम एमएलए बना।
और एमएलए बन के मुझे इस क्षेत्र से, Navi Mumbai के ऐरोली के क्षेत्र से चुनाव लड़ने का मौका मुझे मिला और Navi Mumbai के लोगों ने मेरे प्रति विश्वास दिखाया। जब भी मैं नगर सेवक के तौर पे काम कर रहा था तो उस अनुभव का उपयोग मुझे स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन के बतौर काम करते समय आया। वहाँ पे लोगों के बीच में जाना, उनकी समस्याएं समझना और फिर उसके बाद में Navi Mumbai के आने वाले बजट में एक साल के लिए प्लानिंग करना, हमारे शहर के बाहर और जो अच्छी महानगर पालिका है, नगर पालिका है और अच्छे प्रोजेक्ट्स है, वो हमारे शहर में लाने का प्रयास, उसका अनुभव। और उसके बाद में विधायक की दौर मैंने जब भी ऐरोली का प्रतिनिधित्व महाराष्ट्र लेवल के फोरम पे किया तो ये मेरे लिए काफ़ी बड़ा अनुभव था। Navi Mumbai से काम करते समय जो अनुभव मुझे आया उसका उपयोग मैं जब भी विधायक बना उस समय मुझे हुआ और वो काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है। हम Navi Mumbai की समस्याएं वहाँ पे बताते हैं, लेकिन उसके साथ में भी महाराष्ट्र में और काफ़ी इश्यूज़ है, फार्मर के इश्यूज़ है, रूरल एरिया के है, अर्बन एरिया के हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर से, और काफ़ी सारे इश्यूज़ हर सेशन में मुझे नए देखने के लिए मिले। मेरा पार्टिसिपेशन, अ, असेंबली में रहा, Navi Mumbai के प्रश्न हम वहाँ पे रेज करते रहे। उसके बावजूद वहाँ पे जो क्वालिटी डिस्कशन अलग-अलग इश्यूज पे हुए तो उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिला। हमारे क्षेत्र को रिप्रेजेंट करते समय महाराष्ट्र के और इशू के बारे में भी एक हमारा एक, एक मत, हमारा एक ओपिनियन वहाँ पे देने का मौका मुझे मिला। अच्छे जो लीडर्स है उनके स्पीचेस, उनका पार्टिसिपेशन मुझे असेंबली में देखने को मिला, तो ये मेरे लिए काफ़ी बड़ा अनुभव, अनुभव है। और जो अनुभव कॉरपोरेटर के दौर पे मुझे आया, कॉरपोरेटर बनने के पहले एक समाज में काम करने का अनुभव जो मु-, मुझे मिला, उसका उपयोग मुझे कॉरपोरेटर के तौर काम करते समय आया। कॉरपोरेटर के तौर मैंने काम किया, उसका अनुभव मुझे स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन बनने के बाद आया। और इस 5 साल के टेन्योर का उपयोग मुझे, अ, विधानसभा में हुआ और मुझे 2 बार Navi Mumbai Airoli मतदार संघ के लोगों ने मेरे ऊपर विश्वास व्यक्त किया और ये काफ़ी बड़ा अनुभव है। और एक पद, एक पद सिर्फ आपके, अ, लिए नहीं होता है, पद आपको काम करने के लिए होता है। तो पद एक माध्यम है, तो समाज नीति में रह के भी आप जनहित के काम कर सकते हैं। आपको काम करने की इच्छा होनी चाहिए, समाज के प्रति हम कुछ देना लगते हैं, ये भावना मन में होनी चाहिए। इसलिए पद पे हो या न हो ये मेरे लिए, अ, महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जो अनुभव मुझे मिला है, जो विश्वास Navi Mumbai के लोगों ने मेरे प्रति व्यक्त किया है, उस अनुभव का उपयोग Navi Mumbai के विकास के लिए करना ये मैं मेरी खुशनसीबी समझता हूँ। और पद पे रहना या न रहना काम करने के लिए ज़रूरी है, ऐसे मुझे नहीं लगता।
सर, GaneshNaik जी 5 साल तक विधायक नहीं थे, पर वो अब वापस जीत हासिल करने आए हैं। ये निर्णय Navi Mumbai के लिए कितना महत्वपूर्ण है?
देखिए कि, अ, आदरणीय गणेश जी नाइक साहब का अनुभव काफ़ी बड़ा है। गणेश जी नाइक साहब के ओर देखते हुए एक मास लीडर, एक रूट से जुड़े हुए कार्यकर्ता, रूट से जुड़े हुए लीडर और काफ़ी बड़ा अनुभव, उनका अनुभव राजनीति में, समाजनीति में 50 साल का है, तो काफ़ी चढ़ उतार उनके लाइफ में उन्होंने देखे हैं, अलग-अलग इश्यूज देखे और सक्सेसफुली इन इशू को आदरणीय गणेश जी नाइक साहब ने एड्रेस किया है। Navi Mumbai का प्रतिनिधित्व करते समय उन्होंने महाराष्ट्र में मंत्री के दौर काम किया है, ठाणे डिस्ट्रिक्ट के पालक मंत्री वो रह चुके हैं। जो फ्लड जो पूरे महाराष्ट्र में आया था उस समय, अ, डिजास्टर रिलीफ वर्क में उन्होंने काफ़ी अच्छा काम ठाणे डिस्ट्रिक्ट में उनके माध्यम से हुआ है। तो निश्चित रूप से उनका अनुभव, उनका विजन और जिस लेवल पे उन्होंने काम किया है, जिस ऑफिसर के साथ उनका कोऑर्डिनेशन, उनका एक्सपीरियंस, ये काफ़ी बड़ा है। तो निश्चित रूप से Navi Mumbai के लिए जो आज हम जो Navi Mumbai देखते हैं तो निश्चित रूप से उस ये Navi Mumbai होने के पीछे उनका काफ़ी बड़ा योगदान है। और आने वाले समय में ये जो ढांचा Navi Mumbai का बना है कि Navi Mumbai की पहचान सिर्फ हमारे डिस्ट्रिक्ट तक न रहते हुए, स्टेट तक न रहते हुए पूरे देश में और देश के बाहर भी Navi Mumbai का नाम काफ़ी अच्छे ढंग से लिया जाता है। काफ़ी सारे अच्छे प्रोजेक्ट्स जो Navi Mumbai में हुए उसका रिपीटेशंस और जगह पे किया जाता है। स्मार्ट सिटी की हम लोग बात करते हैं, लेकिन काफ़ी सालों से उसके ऊपर काम करने का प्रयास और एक विजन आदरणीय नाइक साहब के माध्यम से देखा गया है। तो नाइक साहब का इस शहर को लीड करना और उनकी उपस्थिति ये काफ़ी महत्वपूर्ण है।
सर, जब भी विधायक GaneshNaik जी पालक मंत्री बने हैं तब तब उन्होंने लोगों की समस्याओं को आवाज़ बनकर राज्य सरकार तक पहुंचाया है। उन्होंने पूरे ठाणे जिले को साथ लेकर Navi Mumbai को भी उतनी ही प्रमुखता और प्राथमिकता दी है। पर अब जो हमारे वर्तमान पालक मंत्री एकनाथ शिंदे, वो नवी मुंबईकरों की समस्याओं को हल करने में विफल साबित हो रहे। इनफैक्ट कोविड नाइन्टीन के ऐसे समय में वो ग्राउंड लेवल पर दिखाई नहीं दिए हैं। क्या आपको लगता है कि GaneshNaik का पालक मंत्री न होने का खामियाजा Navi Mumbai को भुगतना पड़ रहा है?
देखिए कि, अ, कौन विफल है और कौन कार्यक्षम है इसके बारे में मैं टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन निश्चित रूप से आदरणीय गणेश जी नाइक साहब का बतौर विधायक, बतौर मंत्री, बतौर पालक मंत्री उनका अनुभव काफ़ी बड़ा है और सिर्फ हमारे एक पक्ष की राजनीति न करते हुए, एक मंत्री के दौर पे सिर्फ मंत्रालय में न बैठते हुए, सिर्फ पक्ष को क्या ठीक लगता है या जो क्या चीज़ें करनी चाहिए वो न करते समय लोगों को क्या ज़रूरी है, लोगों की क्या समस्या है, कॉमन लोगों को एक मिनिस्टर एक्सेसिबल होना चाहिए और सिर्फ वो इलेक्शन के टाइम पे नहीं, सिर्फ दिखाने के लिए नहीं, हर हफ्ते हर महीने उनका कोऑर्डिनेशन और कांटेक्ट ये जनता के साथ होना चाहिए। और वो एक अच्छा प्रयास जनता दरबार के माध्यम से हमेशा ही आदरणीय नाइक साहब ने किया है। Navi Mumbai में हर हफ्ते आदरणीय नाइक साहब का जनता दरबार कोऑर्डिनेट किया जाता। उसमें कॉमन कोई कौन से कास्ट का है, कौन से धर्म का है, कौन से पंथ का है, वो गरीब है, अमीर है, वो शहर का है, वो अलग पक्ष का है, ऐसा कोई भी भेदभाव न रखते हुए ये शहर का नागरिक है और उसकी समस्या हमने समझनी चाहिए, उसको सॉल्व करने का प्रयास हम, हमने करना चाहिए। और उस समय जनरली अगर आप कोई ऑफिसर को अपनी समस्या लेके मिलने के लिए जाते हैं तो आपको मालूम है कि कितने दिक्कतों का सामना लोगों को करना पड़ता है, लेकिन नाइक साहब ने हर हफ्ते Navi Mumbai के लिए वो उपलब्ध थे। एक ही फोरम पे कोई, कोई, कोई भी किसी भी इशू को लेके आए तो सामने ही उसको सॉल्व करने का प्रयास उन्होंने किया है और एक बार मिले और वापस न मिले ऐसा नहीं, हर हफ्ते लोगों को मिले हैं। जब तक पहला आदमी, पहला टोकन नंबर और आखिरी टोकन नंबर जब तक पूरा नहीं होता है तब तक उन्होंने वहाँ पे वेट किया है और पैशनेटली मन से लोगों का, लोगों की सेवा करने का प्रयास उनके माध्यम से हुआ है। वो प्रश्न महानगर पालिका से जुड़े हो, वो प्रश्न सिडको से जुड़े हो, वो कलेक्टर डिपार्टमेंट से जुड़े हो, वो मंत्रालय से जुड़े हो, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हो और, और कोई किसी का डिस्प्यूट हो, तो हर लेवल पे लोगों को रिलीफ देने का काम एक समय नहीं, कंटिन्यूसली 10 साल लोगों को अवेलेबल होके Navi Mumbai में ना-, नाइक साहब के माध्यम से किया गया है। उसके बावजूद थाने डिस्ट्रिक्ट में हर महानगर पालिका क्षेत्र में हर महीने एक बार तो जनता दरबार आदरणीय नाइक साहब का हुआ है। उसमें क्या होता है कि लोगों की समस्या की जानकारी उनको पहले से थी, लोगों की समस्या उनको मालूम थी।
और उसको सॉल्व करने वाले अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स थे उनके ऊपर भी उनका अंकुश था, उनका कमांड था कि ये काम लोगों के लिए है, ये काम हमारे लिए खुद के लिए नहीं है, ये लोगों का काम है। आपको लोगों के लिए अवेलेबल होना पड़ेगा, आपको लोगों के लिए आंसरेबल होना पड़ेगा और आपको लोगों का काम करना पड़ेगा। और ये उन्होंने इंश्योर किया है कि हर समय लोगों को उपलब्ध होके ऑफिसर लोगों के माध्यम से, डिपार्टमेंट के माध्यम से अलग-अलग क्षेत्र में लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व करने का प्रयास नाइक साहब ने किया है। मंत्रालय में काफ़ी बड़े जो डिसीजंस जो, जो लोगों को फ्यूचर में हेल्पफुल रहे, ऐसे पॉलिसी डिसीजन में उनका पार्टिसिपेशन रहा है। बतौर पालक मंत्री उन्होंने डीपीडीसी, हर डीपीडीसी में वो उपलब्ध रहे हैं, कहीं भी डीपीडीसी में गैप नहीं उन, उनका हुआ है। तो निश्चित रूप से नाइक साहब का अनुभव, उनका रूट के लोगों से टच, नागरिकों को हेल्प करने की उनकी धारणा, ये निश्चित रूप से अलग है। अगर नाइक साहब इस डिस्ट्रिक्ट का प्रतिनिधित्व करते तो हमें शायद नज़ारा कुछ और नज़र आता। उनकी समझ किस ऑफिसर के माध्यम से ये काम हम ठीक से कर सकते हैं, लोगों की क्या ज़रूरत है, उसकी समझ उनको अच्छी है। तो कौन विफल है और कौन कार्यक्षम है, लेकिन नाइक साहब निश्चित रूप से इस समय बेहतर रोल थाने डिस्ट्रिक्ट के लिए और Navi Mumbai के लिए कर सकते हैं।
सर, Navi Mumbai में कोविड संक्रमण बहुत तेज़ी से फैल रहा है। ऐसे में चाहे बुजुर्ग हो या जवान, दोनों ही घर में सुरक्षित रहना महसूस करते हैं। पर अगर हम विधायक गणेश नाइक जी की बात करें तो वो 70 साल की उम्र में भी ग्राउंड लेवल पर आकर लोगों को इस महामारी से निजात दिलाने के लिए आगे आकर काम कर रहे हैं। क्या आप उनके इस निडर अंदाज से सहमत हैं?
नहीं, निश्चित रूप से जब भी इस महामारी के बारे में सब, सभी विश्व को, हमारे भारत को और महाराष्ट्र को जानकारी मिली और जब भी फर्स्ट लॉकडाउन जब भी डिक्लेयर हुआ, उसी समय आदरणीय गणेश जी नाइक साहब ने हमारे फैमिली के लोगों को एक जगह पे उन्होंने घर में बुलाया और उन्होंने हमको कहा कि देखिए कि ये वैश्विक महामारी पूरे, पूरे जग में है, ये हमारे भारत में है, महाराष्ट्र में है, ये हमारे डिस्ट्रिक्ट में है, ये हमारे शहर में है। और इस समय बतौर मैं एक मेरा, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, मैं इस शहर का एक फैमिली का प्रमुख हूँ, मैं कुटुंब प्रमुख हूँ, ये धारणा, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं समझता हूँ और ये मेरी जवाबदारी है कि लोगों को जिस भी चीज़ में मैं मदद कर सकूँ और मेरा उसमें सहयोग हो, ये चीज़ हमें करनी चाहिए। और जो योद्धा होता है उसकी पहचान रणभूमि में होती है।
इसलिए आप हमारे फैमिली मेम्बर्स में हम बाहर जाएंगे, हम लोगों को मिलेंगे, हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं फिजिकली फिट हूँ और मैं आज एक पोजीशन पे हूँ, तो मेरा अनुभव का उपयोग इस शहर के इस महामारी से बचने के लिए, उसके उपाय योजना के लिए निश्चित रूप से होगा और हमें बाहर आना पड़ेगा। और हम खुद, खुद को सुरक्षित रखते हुए हमारे जो कार्यकर्ता है, जो एन जी ओज़ है, जो हमारे प्रशासन है, उनको हमारे अनुभव, हमारी सूचना बता के हमारे शहर को इस महामारी से बचाने का प्रयास और इस महामारी से उद्भन्न होने वाली जो चीज़ें हैं, जो बीमार पड़ने वाले लोग हैं, जो मरीज़ हैं, उनको अच्छे, अच्छे ट्रीटमेंट देने के लिए मैं मेरे अनुभव का उपयोग करूंगा। ये चीज़ उन्होंने हमें कही और उससे एक हमें भी, हम लोगों में भी एक मोटिवेशन आया कि इस समय हमें ये, ये पैंडमिक है, लेकिन इस समय घर पे बैठ के तो काम नहीं चलेगा। हमें खुद को संभालते हुए, हमारे कुटुंब को संभालते हुए हमें हमारे शहर को भी सुरक्षित रखने का प्रयास करना चाहिए। और ये शुरुआत हुई। और जब भी हमारे लीडर जब भी एक, एक, एक उद्दिष्ट के साथ हमें कुछ कार्य करने के लिए कहते हैं तो सब लोगों में भी जोश आता है और सब लोग अपनी अपनी कैपेसिटी में जो भी कुछ कर सके वो करने का प्रयास करते हैं। हर हफ्ते उनके माध्यम से कुछ सूचनाएं नागरिकों तक पहुंचाने का प्रयास किया गया। जहाँ जहाँ पे भी उनकी विजिट की आवश्यकता थी वहाँ पे विजिट्स किए गए। महानगर पालिका के माध्यम से जहाँ पे अटेंशन नहीं दिया जा रहा है, कुछ चीज़ें हो रही है लेकिन उसमें जिस तरीके से होना चाहिए उस तरीके से न होते समय उनकी सूचनाएं भी आदरणीय नाइक साहब ने हर क्षेत्र को दिए। हालांकि Navi Mumbai महानगर पालिका में नाइक साहब कभी गए नहीं, लेकिन आज मेरी ज़रूरत, मेरे अनुभव की ज़रूरत इस शहर को है। मेरा जो अनुभव है, जो विश्वास Navi Mumbai के लोगों ने मेरे प्रति व्यक्त किया, और ये, ये समय है कि मेरे अनुभव का इस्तेमाल इस समय में करूं, तो हर हफ्ते अपनी सूचनाओं के साथ आदरणीय नाइक साहब महानगर पालिका में जाते हैं। वहाँ पे सिर्फ जाते नहीं है, जिस चीज़ों का उन्होंने जो सूचनाएं की है वो सूचनाएं पूरे होने की कहाँ तक वो बात गई, वो कंप्लीट हुई कि नहीं, और दूसरी प्रॉब्लम्स क्या है, वहाँ तक एक एक चीज़ का फॉलोअप उनके माध्यम से किया गया है। तो निश्चित रूप से आदरणीय नाइक साहब इस उम्र में, में फिट है और उनकी, उन, उनकी, उनका जज्बा है कि हमारे शहर के प्रति उनका प्यार है और एक, एक उन्होंने मैं शहर का एक कुटुंब प्रमुख हूँ, ये, ये धारणा उनके मन में बैठी है। तो उनके माध्यम से तो काम होता ही है, लेकिन उनके बाहर आने से उन पे, उनके, उन, उनको चाहने वाले, उन, उनको विजन को देखने वाले लोग भी मोटिवेट होके हमारे शहर को सुरक्षित करने के लिए अपने अपने कैपेसिटी में सब लोग प्रयास कर रहे हैं।
क्या आपको लगता है कि अगर विधायक गणेश नाइक जी की एपीएमसी और एमआईडीसी को बंद रखने की मांग अगर राज्य सरकार ने तभी मान ली होती तो Navi Mumbai में कोविड श्रृंखला अब तक टूट चुकी होती?
देखिए कि पहले ये लॉकडाउन के बाद जो लोग विदेश से आए उनके माध्यम से कोरोना का फैलाव, संक्रमण कुछ हद तक हुआ। उसको रोकने के लिए Navi Mumbai महानगर पालिका ने जो भी, जो एयरपोर्ट से, एविएशन डिपार्टमेंट से उनको जो इन्फॉर्मेशन आई, उनको होम क्वारंटाइन करना, उनकी टेस्ट करना, इसमें हम लोग सक्सेसफुल रहे। उसके बाद में Navi Mumbai में रहने वाले, लेकिन जॉब के लिए कुछ लोग मुंबई में हैं, मुंबई में हॉस्पिटल्स में काम करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेस, वहाँ पे काम करने वाले सिक्योरिटी गार्ड्स, वार्ड बॉयज़, महानगर पालिका क्षेत्र में काम करने वाले लोग और जो अत्यावश्यक सेवा है उसमें काम करने वाले लोग, उनको उनके वजह से वो वहाँ पे जाते हैं और Navi Mumbai में वो वापस रहने के लिए आते हैं। उसके वजह से कुछ संक्रमण हमारे शहर में बढ़ा। लेकिन उसके बाद में भी नाइक साहब ने और काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर सूचनाएं की और उसको भी रोका गया। लेकिन उसके बाद में एपीएमसी चालू रखने का जो डिसीज़न ये जो राज्य सरकार ने लिया और उसको अपोज किया गया कि एपीएमसी अगर आप चालू रखेंगे तो काफ़ी देश भर से, राज्य से वहाँ पे गाड़ियाँ अपना अपना जो, जो सामान बेचने के लिए, माल बेचने के लिए यहाँ पे आएंगी और उससे और जगह की बीमारी जो कोरोना पॉजिटिव लोग हैं ये Navi Mumbai के लोगों को वो इन्फेक्ट करेंगे और इसके लिए आप लॉकडाउन उसको भी करो, ऐसी सूचनाएं आदरणीय नाइक साहब ने दी थी। और ये लॉकडाउन रखने के बाद में आप एक सिस्टम सेट करो कि जो भी वहाँ पे काम करने वाले कर्मचारी हैं, ऑफिसर्स हैं, वहाँ पे माथाड़ी कामगार है, मापाड़ी कामगार है, उनकी सबकी आप स्क्रीनिंग करो, एक प्रोटोकॉल सेट करो। वहाँ पे बाहर की गाड़ी आएगी तो उसकी टेस्टिंग होगी, उसकी सेहत का ख्याल रखा जाएगा, उसको ऑब्जर्व किया जाएगा, मॉनिटर, मॉनिटर किया जाएगा, आने वाली गाड़ी को सैनिटाइज किया जाएगा। और सोशल डिस्टेंसिंग संभालते हुए हम लोग अगर उसका अच्छा नियोजन करते तो यहाँ पे लोगों की ज़रूरत और Navi Mumbai की सुरक्षता, इसको दोनों का भी हम लोग मेल रख सकते थे। कुछ जगह पे एपीएमसी का डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए था, जो मुंबई में माल जाना है वो मुंबई में जाना चाहिए था। पनवेल है, ठाणे है, कल्याण है, डोंबिवली है, भिवंडी है, उस जगह पे हर जगह की ज़रूरत और स्पेस अवेलेबिलिटी को देखते हुए अगर डिसेंट्रलाइजेशन उस समय किया जाता, Navi Mumbai के एपीएमसी में काम करने वाले ऑफिसर्स, वहाँ पे काम करने वाले माथाड़ी, व्यापारी, उनकी स्क्रीनिंग की जाती, प्रॉपर प्रोटोकॉल दिया जाता, तो निश्चित रूप से Navi Mumbai में, में हम ये संक्रमण होने जो आज जो नंबर्स है वो नंबर्स कम होते। इसकी सूचना आदरणीय नाइक साहब ने महानगर पालिका को की थी, हमारे विभागीय आयुक्त साहब को भी की, उसके लिए उन्होंने स्टेटमेंट भी जारी किया था, लेकिन दुर्भाग्यपूर्वक उस सूचना को इतना गंभीरता से इस प्रशासन ने लिया नहीं लिया और उसका खामियाजा आज Navi Mumbai के लोग भुगत रहे हैं। तो आज वो लोग स्क्रीनिंग कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग रख रहे हैं, लेकिन उस समय अगर किया होता तो बड़े पैमाने पे जहाँ पे माथाड़ी कामगार है, मापाड़ी कामगार है, व्यापारी, कुछ व्यापारी लोगों को, अ, मुझे इस कोरोना में उनकी डेथ हुई, काफ़ी बड़े पैमाने पे माथाड़ी कामगार भी इन्फेक्टेड है, तो इस चीज़ को हम लोग रोक सकते। और निश्चित रूप से मुझे लगता है कि अभी ये बात हुई है, लेकिन आने वाले समय में जो भी सूचनाएं नाइक साहब करे या कोई भी एनजीओ करे, साधारण व्यक्ति करे, उसको गंभीरता से लेके शहर की सुरक्षता को ध्यान रखना ये काफ़ी ज़रूरी है।
सर, Navi Mumbai मनपा पर आज प्रशासक राज है और राज्य में महाविकास अघाड़ी की सत्ता है और कोविड जैसे महामारी के वक्त आपकी मांगे और आपकी मुद्दे रखना एवं उस पर उपाय मिलना आप लोगों के लिए कितना मुश्किल हो रहा है?
देखिए, ये काफ़ी, अ, अ, आपने जो क्वेश्चन पूछा वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब भी नगर सेवक के दौर पे एक लोक प्रतिनिधि एक वार्ड को रिप्रेजेंट करता है तो उसको उस वार्ड की पूरी समस्याएं मालूम होती है। कोविड के माध्यम से सिर्फ कोविड के लिए स्क्रीनिंग, टेस्टिंग और लोगों को हॉस्पिटल में एडमिट करना, उसको ठीक करना, इतना ही नहीं, और भी वार्ड में होने वाली समस्याएं, पानी हो, यहाँ पे डिज़ास्टर मैनेजमेंट हो, इलेक्ट्रिसिटी हो या और लोगों के प्रॉब्लम्स, इसको भी उतना ही एड्रेस करना। हालांकि सिर्फ कोविड नहीं, और भी जो लोगों को होने वाली बीमारियां हैं, कुछ लोगों को इस मानसून सीज़न में वो बीमार पड़ते हैं, उसके बाद में कुछ लोगों को डायलिसिस करने की ज़रूरत है, कुछ हार्ट पेशेंट है, कहाँ पे प्रेगनेंसी है, कुछ बच्चों को उनके वैक्सीनेशन देने, तो इस सब चीज़ की इंफॉर्मेशन लोक प्रतिनिधि, इस Navi Mumbai में ज़्यादा लोक प्रतिनिधि नगर सेवक हैं, तो नगर सेवक का कार्यकाल इस पैंडमिक में, इस वैश्विक महामारी के समय बढ़ाया जाए, ये मांग हमने, अ, महाविकास आघाड़ी और, अ, सभी, अ, प्रशासन को भी की थी, लेकिन उस, अ, सुझाव को वहाँ पे उन्होंने गंभीरता से नहीं लिया और Navi Mumbai में आज प्रशासक राज है। तो निश्चित रूप से हमारी पार्टी कौन सी है, हम कौन से पार्टी का काम करते हैं, लेकिन सभी पार्टी के लोगों को जो नगर सेवक के दौर उन्होंने काम किया है, उनका अनुभव और उनको उस एरिया की जानकारी ज़्यादा है, तो ये, ये उनके अनुभव का और जानकारी का फ़ायदा इस महामारी को रोकने के लिए निश्चित रूप से होता था। अभी सिर्फ प्रशासन उनको सेंट्रल सिस्टम से क्या इन्फॉर्मेशन आ रहा है, यहाँ पे मिनिस्टर्स उनको क्या क्या बता रहे हैं, सेक्रेटरीज क्या बता रहे हैं, उस चीज़ को वो पूरा करते बैठे, या शहर की क्या ज़रूरत है, शहर को आज किस चीज़ की ज़रूरत है, वो पूरा करना, इसका तालमेल मुझे दिखाई नहीं दिया। और जो ठाणे डिस्ट्रिक्ट का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, जो Navi Mumbai को प्रशासक के और प्रशासन को सूचनाएं दे रहे हैं, उनका भी काफ़ी गलत कोऑर्डिनेशन इस समय देखने के लिए मिला। जो ऑफिसर्स कॉम्पिटेंट हैं, जिनको जानकारी है, उनको बाजू में रख के प्रतिनियुक्ति पे कुछ ऑफिसर्स बुलाए गए, जिनका अनुभव, जिनकी नियुक्ति, उसके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह निर्माण हुआ है। और जिनका अनुभव नहीं है, जो क्वालिफाई नहीं है, जो सिस्टम में बैठते नहीं है, उनको कोरोना की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। तो यही सबसे बड़ा फेलियर मैं समझता हूँ कि यहाँ पे लोक प्रतिनिधि का कंट्रोल नहीं है, प्रशासन को जो ज़रूरत है, जो आदमी सही है, उसको काम नहीं दिया जा रहा है, लेकिन बाहर से सिर्फ पोस्टिंग के लिए यहाँ पे Navi Mumbai में यहाँ पे बाहर से लोग आ रहे हैं जिनका अनुभव नहीं है, और इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनको दी गई। और आप देखते हैं कि जो पहले समय जो गलत डिसीजंस लिए गए कि यहाँ पे कोविड हॉस्पिटल की निर्मित एग्जीबिशन हॉल में की गई, उसका इनॉग्रेशन का उन्होंने प्लानिंग किया। अरे यहाँ पे लोगों को सुविधा की ज़रूरत है, लोगों को बेड्स की अवेलेबिलिटी चाहिए, लोगों को ऑक्सीजन चाहिए, उनको ट्रीटमेंट देना चाहिए, कि आपको इनॉग्रेशन करना है। तो ऐसे गलत उद्देश्य के पीछे और गलत नियंत्रण में इस समय लोक प्रतिनिधि न होने के वजह से और प्रशासकीय राज होने के वजह से और प्रशासन को गलत तरीके से राजकीय उद्देश्य से और, और उद्देश्यों से इस्तेमाल करने से उसका खामियाजा Navi Mumbai शहर को भुगतना पड़ा। और जिनके ऊपर जिम्मेदारी दी है तो कैपेबल नहीं थे। आप देखिए कि अगर सिडको एग्जीबिशन हॉल में आपको कोविड हॉस्पिटल करना है, अच्छी बात है, लेकिन आप बेड्स कर रहे हैं, वहाँ पे नर्सेस नहीं है, वहाँ पे डॉक्टर्स नहीं है, वहाँ पे विमेंस के लिए, मेंस के लिए आपने वर्गीकरण किया नहीं गया है, ऑक्सीजन्स नहीं है, वेंटिलेटर्स नहीं है। अगर सिर्फ आप दिखाने के लिए ये चीज़ करना चाहते हो और उसके बाद में इनॉग्रेशन करना चाहते हो, तो उनकी सोच कितनी गलत है यह हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। और जिन्हों, जिनको जिम्मेदारी दी, आज वो जिम्मेदारी से भाग गए। हमारे एमओएच और जिनके ऊपर कोविड की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी, आज वो कहाँ पे हैं? तो ऐसे आदमी को आपने सिलेक्ट ही क्यों किया कि जो आदमी रिस्पॉन्सिबल नहीं है, जो क्वालिफाई नहीं है, इस आदमी को उन्होंने वहाँ पे ये जवाबदारी नहीं देनी चाहिए थी। ये Navi Mumbai के लोगों के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया है, Navi Mumbai के पेशेंट के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया है। तो निश्चित रूप से ये लोक प्रतिनिधि न होने के बावजूद ये खामियाजा हम लोग भुगत रहे हैं और भोग रहे हैं। लेकिन इसके लिए जब भी सिडको एग्जीबिशन में जाके क्या स्थिति है आज, क्या यहाँ पे ऑक्सीजन लगे हैं क्या, ये जाके देखने की नौबत यहाँ पे आई। नाइक साहब खुद वहाँ पे उसका, उसका, उसको देखने के लिए गए, राज्य के माजी मुख्यमंत्री विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस जी वहाँ पे कोविड सेंटर के विजिट के लिए कि सिर्फ कोविड सेंटर बनाया ये महत्वपूर्ण नहीं है, यहाँ पे पेशेंट्स को ट्रीटमेंट मिल रही है क्या, जो सुविधाएं आवश्यक है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, वेंटिलेटर की ज़रूरत है, डॉक्टर्स की ज़रूरत है, नर्सेस की ज़रूरत है, तो वहाँ पे है, है क्या, ये देखना काफ़ी ज़रूरी है। उसके बावजूद जहाँ पे टेस्टिंग की बात आती है तो यहाँ पे टेस्टिंग लैब अभी तक शुरू होनी चाहिए थी, लेकिन वो क्यों रुकी, इसके पीछे आप अगर ढूंढेंगे तो आपको उसके जवाब मिलेंगे। इसके पीछे एक बड़ा ही मुझे गलत तरीके से हमारे शहर को हैंडल किया गया है। तो आपके क्वेश्चन से मैं सहमत हूँ कि ये प्रशासक राज और प्रशासन के ऊपर नियंत्रण रखने वाले लोग, उन्होंने Navi Mumbai के नागरिकों के साथ, Navi Mumbai के कोरोना पेशेंट के साथ ये खिलवाड़ किया है और उस वो खिलवाड़ रोकना, उनको हर सूचना करना और उसके बाद में जो चीज़ें नहीं है वो वहाँ पे उपलब्ध करना, इसके लिए नाइक साहब और यहाँ के जो लोक प्रतिनिधि है वो हमेशा महानगर पालिका में जाते हैं और उसका जवाब पूछते हैं। अगर हम आज महानगर पालिका में प्रशासन राज हुआ तो क्या हुआ, लेकिन उसका जो अगर गलत चीज़ हो रही हो रही है तो उसके ऊपर उसका वो क्यों हो रही है और उसको रोकने का काम भी हम लोगों ने करना ज़रूरी है और वो काम नाइक साहब के माध्यम से किया गया।
सर, जब Navi Mumbai करों को बहुत ज़्यादा बिजली का बिल भेजा गया तो आप लोगों ने महाराष्ट्र राज्य विद्युत वितरण मंडल के खिलाफ एक अभियान शुरू किया, पर सर अब भी लोगों को उतना ही ज़्यादा बिजली का बिल मिल रहा है, कोई राहत नहीं मिल रही। मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि वर्तमान में उस अभियान की स्थिति क्या है।
देखिए कि ये चीज़ पहली बार नहीं हुई है कि Navi Mumbai की रेटिंग महावितरण में काफ़ी अच्छी है। जो शहर आपको अच्छा रेवेन्यू दे रहा है, ऐसे शहर में इस शहर का नाम है और उस समय इस शहर के माध्यम से आपको अच्छा रेवेन्यू, रेवेन्यू आ रहा है तो उनको सुविधा भी महानगर महावितरण के माध्यम से अच्छी जानी चाहिए। यहाँ पे आप देखिए कि बारिश के पहले जो मेंटेनेंस होना ज़रूरी था वो भी महावितरण के माध्यम से ठीक नहीं हुआ। आज की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, पहले भी महावितरण के खिलाफ मेरे करीबन चार से पाँच यहाँ पे मेरे मीटिंग्स वहाँ पे हुई है, मोर्चा भी हम मेरे माध्यम से महावितरण के खिलाफ निकाला गया था। सिर्फ आज महाआघाड़ी है इसलिए नहीं, जो गलत चीज़ है उसको रोकना, हमारी सूचना लोगों की दिक्कतें शासन के दरबार तक पहुंचाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। और उस माध्यम से Navi Mumbai अगर अच्छा रेवेन्यू आपको दे रहा है तो आपको Navi Mumbai में जो ओपन डीपीज है, जहाँ पे ट्रांसफार्मर आपको बदलने की ज़रूरत है, जहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो सकता है, बारिश के समय जहाँ पे ओपन केबल्स है वहाँ से किसी को शॉक लग सकता है, ऐसे जगह पे आप लोगों ने खबरदारी लेनी चाहिए।
कुछ जगह पे ओपन वायर्स होने के बावजूद काफ़ी दिनों से उनको बताने के बाद भी वहाँ पे ध्यान नहीं दिया गया। शॉक लग के कुछ लोगों की मौत भी हो गई और मौत होने के बाद में कॉम्पेंसेशन भी महावितरण के माध्यम से नहीं दिया गया। उसके बावजूद जहाँ पे बारिश के पहले कुछ समय कुछ जगह पे ब्लैकआउट था, घनसोली तलौली जगह पे बिल्कुल ही लाइट नहीं था, तो दूसरी जगह से लाइन लेना था तो केबल नहीं है। अगर Navi Mumbai अच्छा रेवेन्यू दे रहा है तो केबल का सप्लाई करने की जवाबदारी क्या लोगों की है? लोगों से आप केबल मांगेंगे? तो इस सारे सवालों के जवाब पूछे गए और इसके बावजूद जब ये पैंडमिक शुरू हुआ तभी यहाँ पे जो एनर्जी मिनिस्टर ने डिक्लेयर किया था कि हम 500 यूनिट तक इलेक्ट्रिसिटी बिल लोगों को माफ़ करने का सोचेंगे, लेकिन ये 2 महीने हुए, 3 महीने हुए और 3 महीने के बाद में जो लोगों ने देखा कि लोगों को बिल आए, जिसको एवरेज 2000 रुपया बिल आता था, वो एक महीने का 3 महीने का बिल उनको 20-20, 25-25, 30-30 हज़ार आया। तो आपने जो रीडिंग ली वो गलत ली। रीडिंग किसने ली? आपने एवरेज बिल क्यों दिया? एवरेज बिल देना ये गलत बात है। लोगों के पास नौकरी नहीं है, जो बिजनेस है वो बंद पड़ा है और हेल्थ के इशू में लोगों को तकलीफें हो रही है। और ऐसे समय अगर आप गलत तरीके की रीडिंग करके अगर गलत बिल लोगों को भेजेंगे तो लोगों के ऊपर ये अन्याय है। हालांकि ये बिल आप लोगों को माफ़ करना चाहिए, अगर नहीं माफ़ कर सकते, जो भी डिस्काउंट आपने किया उसको भरने के लिए आपने उनको शेड्यूल देना चाहिए। और इस स्थिति में, ये परिस्थिति के बाद में भी अगर कोई बिल नहीं भर पा रहा है तो उसको आपने थोड़ा संभलना चाहिए, उसकी बिजली नहीं काटनी चाहिए। तो हम लोगों ने महावितरण को, एनर्जी मिनिस्टर को यहाँ पे पत्र दिया है, वाशी ऑफिस में जाके अलग-अलग जो Navi Mumbai में ऑफिस है वहाँ पे जाके बताया कि आप लोग जब तक ये रेक्टिफाई नहीं करेंगे तब तक हम हमारा आंदोलन शुरू रखेंगे। हमारी, हमारी मांग है कि वो बताते हैं कि आप, आप आपका बिल लेके आओ और चेक करो और कम करो। ये कौन सी बात है? आप, आप यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग की बात कर रही है, आप गलत बिल भेजते हैं, गलत बिल भेज के आप लोगों को क्यू में आके वापस वो रेक्टिफाई करने के लिए देख रहे हैं। आपने खुद वो समझ के उसको कम करके लोगों को भेजना चाहिए और लोगों का बिल काटने की चेष्टा उनके माध्यम से नहीं होनी चाहिए। अगर एक भी कनेक्शन उन्होंने काटा तो हम लोग रास्ते पे उतरेंगे। यह आह्वान आदरणीय नाइक साहब ने और उनके साथ काम करने वाले सभी कार्यकर्ताओं ने आज महावितरण को सूचित किया है। और जब तक ये बिल वो रेक्टिफाई नहीं करते और जो मांग उन्होंने की है कि 500 यूनिट तक वो माफ़ी करेंगे और ये भरने के लिए वो टाइम स्पैन नहीं देते, तब तक हमारा आंदोलन शुरू रहेगा।
एंटीजन टेस्टिंग्स को लेकर आपकी क्या राय है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि उसके टेस्ट रिजल्ट्स 100% एक्यूरेट नहीं होते।
देखिए कि आज ये महामारी, ये पैंडमिक, ये कोरोना, ये नई चीज़ है, तो उसमें उसमें लिए हर दिन अलग-अलग रिसर्च सामने आ रहा है। जो डेवलप कंट्रीज़ है, जिनका रिसर्च काफ़ी आगे स्टेज पे निकल गया है, उनके माध्यम से भी जो अच्छी चीज़ें आती है, जो नए-नए अनुभव आते हैं, उसके बाद में अच्छी चीज़ों का स्वीकार करना ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे एन जी ओज़ है, कोई लोक प्रतिनिधि है, उनके माध्यम से भी काम करने का उनको अपील किया गया है। लेकिन अगर कोई भी टेस्ट है, वो टेस्ट आप प्रॉपर तरीके से नहीं करेंगे, प्रॉपर लोग वो टेस्ट के लिए ट्रेन नहीं रहेंगे, तो आपको नतीजे गलत आएंगे। और एंटीजन टेस्ट है तो उसके लिए टाइम स्पैन क्या है, वो कौन से समय में करना चाहिए, वो कौन से तरीके से करना चाहिए, वो अगर प्रॉपर प्रोटोकॉल में किया गया तो हमें रिजल्ट सही मिलेंगे। अगर ट्रेन लोग नहीं है, सही टाइम पे नहीं कर रहा है, उसको टाइम जा रहा है, तो हमें नतीजे गलत आएंगे। तो मेरे ख्याल से ये नतीजे सही आ रहे हैं, गलत आ रहे हैं, उससे पहला हमें सही तरीके से उसका इस्तेमाल करना चाहिए। आज Navi Mumbai में ने चालीस हज़ार एंटीजन टेस्ट की शुरुआत जो सामग्री मंगाई है, लेकिन मुझे लगता है एक लाख से दो लाख की सामग्री उसमें आनी ज़रूरी है। जितने टेस्ट हम लोग करेंगे उतना अवेयरनेस लोगों में आएगा और हम लोग इस महामारी को रोक सकते हैं। अगर जिस आदमी को मालूम पड़ा कि उसको वो पॉजिटिव है, अगर उसको नहीं मालूम पड़ा तो ये और जगह पे ये संसर्ग फैलाएगा और इसकी संख्या बढ़ेगी। तो इमीडिएटली जितना शॉर्ट स्पैन में लोगों को मालूम पड़े इसकी ज़रूरत है, ये होना काफ़ी आवश्यक है। तो मुझे लगता है कि हम लोग ये रिजल्ट्स गलत है या सही है, इसके बावजूद उसको सही तरीके से एग्जीक्यूट करना, इम्प्लीमेंट करना और लोगों को ट्रेन करना, ये चीज़ महत्वपूर्ण है।
सर, जैसे आपने कहा और हम भी देख रहे हैं, विधायक GaneshNaik जी Navi Mumbai की कोविड स्थिति को ध्यान में रख लगातार पालिका आयुक्त अभिजीत बांगर के साथ मुलाकात कर रहे, कई फॉलोअप विजिट्स हो रहे, विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हो रही है। हम आपसे जानना चाहते हैं कि ऐसे कौन से मुद्दे हैं जो आपने रखे और उनका हल मिल गया है, और ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनका हल अभी भी मिलना बाकी है।
देखिए कि अभी तो प्राथमिकता है कि हॉस्पिटल में बेड्स मिलना काफ़ी ज़रूरी है। एंटीजन टेस्ट, कोरोना टेस्ट, ये अभी जो जिसको लगता है कि उसको टेस्ट करने की ज़रूरत है वो वहाँ पे टेस्ट कर सकता है, उसके नंबर्स भी बढ़ रहे हैं। तो सर्वप्रथम हमें Navi Mumbai की खुद की टेस्टिंग लैब होनी चाहिए, ये मांग आदरणीय नाइक साहब ने की थी। हम उसको आउटसोर्स करना और आउटसोर्स करने के बाद में उसमें डिले होना या उसमें एक्यूरेसी नहीं रहना, लेकिन हमारी महानगर पालिका की खुद की अगर व्यवस्था होगी तो हम लोगों को हर दिन 500 से शुरुआत करते 1000 तक हम लोग टेस्ट एक दिन में करेंगे तो हम लोगों को जल्द से जल्द उसके रिजल्ट्स बता पाएंगे। अगर वो उसको सिम्टम्स है, वो एसिम्टोमेटिक है, उसको डाउट है, वो संपर्क में आया है, तो उसी दिन उसने टेस्ट किया तो उसके वो खुद को होम क्वारंटाइन कर सकता है, उसके फैमिली मेम्बर्स को अलग जगह पे रख सकता है और वो इसका संसर्ग और लोगों को भी देना रोक सकता है। तो ये पहली मांग आदरणीय नाइक साहब ने की थी कि हमारे शहर में टेस्टिंग लैब होनी चाहिए और अभी मेरे ख्याल से एक हफ्ते में इस वो टेस्टिंग लैब शुरू होगी। उसके बावजूद Navi Mumbai में बेड्स अवेलेबल होना चाहिए और वो सिर्फ बेड्स नहीं, इंडिया बुल्स में हमारे लिए बेड्स है, Navi Mumbai के जो हॉल्स है उसको यूटिलाइज किया गया है। अभी वाशी एग्जीबिशन सेंटर में हम लोग लोगों को रखते हैं, लेकिन जो हंड्रेड में नाइन्टी लोग उनको माइनर सिम्टम्स है वो एक छः दिन के बाद सात दिन के बाद में ठीक हो रहे हैं। लेकिन जो सीनियर सिटीजन्स है, जो पहले से बीमार है, जिनकी इम्यूनिटी कम है और जिनको लेट डिटेक्शन हुआ है, उनको ऑक्सीजन की और वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ रही है और उन लोगों को ट्रीट करना काफ़ी ज़रूरी है। इसलिए नाइक साहब ने हमेशा ही एम्फेसिस किया है कि हमें वेंटिलेटर्स, हमें ऑक्सीजन सिलेंडर्स की ज़रूरत है। तो उनके फॉलोअप के बाद अभी सिडको एग्जीबिशन में ऑक्सीजन सिलेंडर की यहाँ पे अवेलेबिलिटी की गई है, जो वेंटिलेटर्स की भी ऑर्डर भी उसके माध्यम से की गई है और जो क्रिटिकल केयर जो हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना चाहते हैं लेकिन वहाँ पे भी उनको एडमिशन नहीं मिल रहा है, और जो जिनके पास खुद की पॉलिसी नहीं है, जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते और जो क्रिटिकल है और उनको क्रिटिकल केयर की ज़रूरत है हॉस्पिटल में, जैसे बड़े हॉस्पिटल में उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन वहाँ पे भी जिनका सक्सेस रेशो ज़्यादा है, जहाँ पे लोग जा रहे हैं तो वो अच्छे होके बाहर निकलते हैं, ऐसे जगह पे लोगों को बेड्स मिलने चाहिए। तो जो मांग आदरणीय गणेश जी नाइक साहब ने कि अभी अलग-अलग रेप्यूटेड और जो रिजल्ट दे पा रहे हैं ऐसे हॉस्पिटल्स में Navi Mumbai को बेड्स मिल रहे हैं। पंद्रह अगस्त तक मेरे ख्याल से हंड्रेड टू टू हंड्रेड बेड्स एक हॉस्पिटल में उपलब्ध होने वाली हैं, जहां पे ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और जो भी वैक्सीनेशंस, मेडिसिन्स की आवश्यकता है, जो क्रिटिकल केयर की ज़रूरत है, वो मेडिसिन्स वहाँ पे अवेलेबल होंगे। और, और समय में नाइक साहब ने बोला कि एक ही हॉस्पिटल पे डिपेंड न रहते हुए और भी जो सुपर स्पेशलिटी अच्छे हॉस्पिटल है वहाँ पे भी Navi Mumbai महानगर पालिका के जो कॉमन लोग हैं, जिनके पास पॉलिसी नहीं है, जो अफोर्ड नहीं कर पाते, उनके लिए बेड्स अवेलेबल करना, और उसकी अवेलेबिलिटी अभी हो रही है। हंड्रेड परसेंट हो रही है ऐसे मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन उसकी शुरुआत हुई है। उसके बावजूद जो रेमेडीज़ और जो मेडिसिन्स जो कॉमन लोगों को अवेलेबल नहीं है उसका स्टॉक महानगर पालिका के यहाँ पे रखा जाए। Navi Mumbai में एडमिट होने वाला जो पेशेंट है वो महानगर पालिका के हॉस्पिटल में जाए, प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए, लेकिन वो इंसान है, उसको ट्रीट करना ये प्राथमिकता रखनी चाहिए और पहले उसको मेडिसिन अवेलेबल किया जाना चाहिए। वो महानगर पालिका का पेशेंट है, प्राइवेट हॉस्पिटल का पेशेंट है, वो पे कर पा रहा है, वो नहीं पे कर पा रहा है, ये ना देखते हुए उसको ट्रीट करना ये ज़रूरी है और उसको प्राथमिकता देना। और ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आदरणीय नाइक साहब के माध्यम से जो लोगों ने उनके तरफ जो सूचनाएं दी और उनको जो उनका अनुभव है उनके माध्यम से पूरा करने का प्रयास Navi Mumbai में किया। उसकी लिस्ट है, मैं लिस्ट भी आपको उस चीज़ की दे दूंगा, लेकिन काफ़ी हद तक जो सूचनाएं नाइक साहब ने की है उसके ऊपर काम हो रहा है। कुछ पूरे हो गए, कुछ कंप्लीशन स्टेज में और कुछ अभी पूरे होने। और नाइक साहब ने कहा था जब तक ये कोरोना हमारे शहर से नहीं जाता है तब तक मैं इस चीज़ का फॉलोअप करूंगा।
सर, Navi Mumbai में ऐसे कई स्कूल हैं जो अभिभावकों पर फीस भरने का दबाव डाल रहे हैं, क्या ऐसे स्कूलों को जवाबदेह या अकाउंटेबल बनाया गया है?
निश्चित रूप से ये काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस महामारी के समय, इस पैंडेमिक के समय अगर स्कूल की फ़ी बढ़ाई जा रही है तो ये गलत है। यहाँ पे लोग हमारा ये पैंडेमिक में खुद इन्फेक्टेड न हो उसके लिए प्रयास कर रहे हैं। हमारे जो, जो सर्विस में है वो सर्विस नहीं जा रहे, कुछ लोगों की सैलरीज कम आ रही है, जो स्मॉल स्केल यूनिट में काम करते हैं या खुद का बिजनेस है उनका बिजनेस रुका है, और ऐसे समय फीस बढ़ाना ये गलत चीज़ है। और ऐसे लोगों को पीछे नाइक साहब ने उसमें अपील की है कि जो इस तरीके का गलत चीज़ें करेगा उसके साथ नाइक साहब रहेंगे और उनको जाके वो फी न बढ़ाए उसके लिए वो खबरदारी लेंगे। और दूसरी बात है कि इस समय कुछ लोग फी भर पा रहे हैं, जो नहीं भर पा रहे हैं उनके प्रति भी थोड़ा सा रवैया स्कूल का ये सॉफ्ट होना चाहिए कि आज नहीं भर पा रहे तो उनको समय देना चाहिए, फी तो नहीं बढ़ानी चाहिए। और दूसरी बात है कि ये पैंडेमिक में स्कूल अभी तक शुरू नहीं हुए, तो जो इंटरनेशनल स्कूल है, आईबी स्कूल है, सीबीएसई है, प्राइवेट स्कूल है और महानगर पालिका स्कूल है, उसमें भी एक अच्छी गाइडलाइन जाना ये काफ़ी ज़रूरी है। लास्ट विजिट जो बांगर साहब के साथ डिस्कशन आदरणीय नाइक साहब का हुआ, उन्होंने कहा कि प्राइवेट स्कूल्स तो अपने लिए नियोजन कर रहे हैं, लेकिन महानगर पालिका के स्टूडेंट्स हैं, उन, उनके पेरेंट्स उनके भविष्य के लिए चिंतित है, तो उनको कुछ आप सोल्यूशन देना चाहिए। उसमें स्टेट गवर्नमेंट की एजुकेशन पॉलिसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारे टीचर्स लोगों को हमको ट्रेन करना पड़ेगा। सिर्फ आईपैड देने से कोई आप, आप डिजिटल लर्निंग या, या आप ई लर्निंग आप नहीं कर सकते, उसके लिए आपको सिलेबस बनाना पड़ेगा, टीचर्स लोगों को ट्रेन करना पड़ेगा, हमारे महानगर पालिका के स्टूडेंट्स किस हद तक उसको समझ पाए उसकी ट्रायल आपको लेनी पड़ेगी और एक कुछ आपको एक फ्रेम बनानी पड़ेगी, एक सिस्टम बनाना पड़ेगा। उसके बाद आप महानगर पालिका के स्टूडेंट्स को आप ऑनलाइन एजुकेशन दे सकते हैं, ई लर्निंग दे सकते हैं। तो इसके लिए सूचनाएं आदरणीय नाइक साहब के माध्यम से आयुक्त महोदय को दी गई है, एजुकेशन को डिपार्टमेंट को दी गई है। और जो भी स्कूल फी बढ़ाएगी या कोई किस इशू के, कोई प्रॉब्लम के कारण फी नहीं भर रहा है और उसके ऊपर अगर दबाव डालेगी तो उसके खिलाफ आंदोलन करने के लिए नाइक साहब के हम सभी लोग रहेंगे।
कोविड महामारी के चलते आपकी मुख्य प्राथमिकताएं क्या हैं?
देखिए कि आज जो हम लोग समाज नीति में, राजनीति में या शहर के विकास के लिए अलग-अलग विजन देखे हैं, लेकिन इस पैंडमिक में सबकी जो प्रायोरिटीज़ है बदल गई है। तो मेरे ख्याल से हेल्थ केयर ये सबसे बड़ी प्राथमिकता Navi Mumbai में और मेरे माध्यम से और हमारे नेतृत्व के माध्यम से काम करते समय हेल्थ केयर हमारी प्रमुख प्राथमिकता रहेगी। उसमें हमारे शहर के लोगों को सिंपल वे में अगर किसी को सिम्टम्स है या कोई कोरोना पेशेंट के संसर्ग में आया है तो सिंपल वे में उसको ट्रीटमेंट मिले, उसकी जानकारी मिले, उसको एम्बुलेंस अवेलेबल हो, जो स्थिति है वो उसको जस्ट उसको मालूम पड़ा है, वो जस्ट माइनर सिम्टम्स है, वो एसिम्टोमेटिक है, वो क्रिटिकल है, उसकी स्थिति के हिसाब से उसको तुरंत अच्छी, अच्छा इलाज दिया जाए, उसको ट्रीटमेंट दे के उसकी लाइफ सेव की जाए। ऐसी सिंप्लीफाइड यंत्रणा हमारी महानगर पालिका में कार्यरत हो, ये हमारी प्राथमिकता रहेगी। और इसके बाद में भविष्य में इसके लिए अलग से अरेंजमेंट्स, अभी सिर्फ कोविड केयर नहीं, लोगों को और बीमारियां हैं, जैसे अभी बारिश के समय में फ्लू का जो, जो नंबर से बढ़ते हैं, विमेंस केयर है, किड्स केयर है, जो हार्ट से रिलेटेड डिसीज़ में कुछ लोग ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कोई डायलिसिस से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो सिर्फ हम लोग कोविड को देखेंगे और उनको इग्नोर करेंगे, ये भी बात सही नहीं है। उनकी भी ट्रीटमेंट उनके वार्ड लेवल पे, उनके विभाग लेवल पे होनी चाहिए। तो Navi Mumbai का विचार किया गया तो Airoli hospital, Vashi hospital, Nerul hospital, Belapur hospital, ये जनरल हॉस्पिटल्स शहर में चल रहे हुए एमसीएच, यूएचपी, वो भी सिस्टमेटिक वे से सेफली वहाँ पे एक्टिवेट होना, इन द सेंस जो चीज़ें रूटीन हेल्थ केयर के लिए है और, और फोकस के, फोकस रख के man power, experts, testings, isolation, ये सब रख के उसको केयर करना, ये फोकस हमारा रहेगा। और भविष्य में जो और टेक्नोलॉजी आ रही है, जो, जो केयर के लिए जो वैक्सीन्स बन रहे हैं, उसकी उपलब्धता पहले ही Navi Mumbai में करना, अच्छा वैक्सीन कौन सा है वो आइडेंटिफाई करना, उसके लिए, उसके लिए उसकी मांग करना, उसके लिए फाइनेंशियल प्रोविजन रखना। सिर्फ आज Navi Mumbai Vashi hospital Covid hospital करके ट्रीट कर रहा है, लेकिन दो या चार जगह पे भविष्य में ऐसी जो और कोई इन्फेक्शन हो या महामारी आए, उसके लिए आइसोलेटेड हॉस्पिटल्स ये तैयार करना भी काफ़ी ज़रूरी है। तो एक हेल्थ केयर, ये आज की स्थिति को कंट्रोल करना, लोगों को ट्रीट करना और भविष्य में पाँच साल, दस साल, बीस साल और पच्चीस साल के लिए ऐसी कोई और महामारी आई तो उसके रोकने के लिए जो उपाय योजना है, जो प्रतिबंध है, उसके लिए जो ट्रेनिंग्स है, उसके लिए मेरा पहला फोकस रहेगा। दूसरा फोकस निश्चित रूप से रहेगा एजुकेशन। आज काफ़ी बड़े पैमाने पे सभी स्तर के लोग, वो अपर मिडिल क्लास हो, लोअर मिडिल क्लास हो, वो या महानगर पालिका के में पढ़ने वाले बच्चे हो, सभी के पेरेंट्स बच्चों की शिक्षा के बारे में, अ, वो चिंतित है। अगर मेरा बच्चा स्कूल जाएगा तो वो इन्फेक्टेड होगा, अगर स्कूल नहीं जा रहा है तो ई लर्निंग से उसका साल ख़राब तो नहीं हो रहा है। तो ऐसी सब चिंता में एजुकेशन को एक अच्छा मॉडल देना, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस है उसके दायरे में रह के अच्छी सुविधा देना, एक अच्छा सोल्यूशन देना, यह हमारी सेकंड प्रायोरिटी रहेगी। और सिर्फ एजुकेशन देते समय स्टूडेंट के एजुकेशन की सेफ्टी और उनके लाइफ की भी सेफ्टी, इसको ध्यान देना, यह हमारी दूसरी प्राथमिकता रहेगी। और तीसरी प्राथमिकता रहेगी कि इस समय काफ़ी बड़े पैमाने पे लोगों ने अपने जॉब खोए हैं, काफ़ी लोगों के बिजनेसेस बंद पड़े हैं। तो इसमें कुछ बिजनेसेस बंद पड़े लेकिन कोई नया, नई अपॉर्चुनिटी उसमें आई है, वो समझते हुए विश्व की स्थिति, वर्ल्ड इकोनॉमी, हमारे कंट्री की इकोनॉमी, हमारे स्टेट की इकोनॉमी और हमारे शहर में उस माध्यम से गए हुए लोगों के रोज़गार और क्रिएट होने वाले रोज़गार, उसमें एक क्राफ्टिंग करके लोगों को एक जॉब अवेलेबिलिटी करना और जो जॉब अवेलेबिलिटी होने वाली है उसके लिए ट्रेन करना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। तो एक इंटेंसिव ऑल एरियाज में हेल्थ केयर, वो बच्चों की हो, विमेंस की हो, सीनियर सिटीजन्स की हो, हेल्थ केयर में काम करने वाले डॉक्टर कर्मचारियों की हो। दूसरी बात, बच्चों का एजुकेशन, उसकी पॉलिसी, उसकी फ्रेमिंग और बच्चों की सेफ्टी, और जो पढ़ के हमारा घर का गुजारा, खुद का गुजारा करने के लिए जो एम्प्लॉयमेंट और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ये तीन चीज़ों के बारे में काम करना, ये हमारी निश्चित रूप से सबसे महत्वपूर्ण प्राथमिकता इस पैंडेमिक के समय में और पैंडेमिक के बाद भी रहेगी।
सर, इस आखिरी सवाल में मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि कोविड महामारी के चलते आपने पर्सनली कौन सी तीन चीज़ें सीखी है, जैसे टॉप थ्री लर्निंग, Sandeep Naik की टॉप थ्री लर्निंग्स क्या है?
देखिए कि मैं सबसे पहली बात है कि हम नेचर को ग्रांटेड नहीं ले सकते। हम कितना भी रिसर्च करें, हम साइंस में कितनी भी तरक्की करें, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम चाह के भी उसकी जानकारी हमें नहीं होगी। तो हम जब भी पूरे नेचर के बारे में, नेचर के अगेंस्ट में काम करते हैं, तो हमें नेचर को भी संभालना चाहिए। नेचर कभी बोलता नहीं, लेकिन बोलता नहीं इसमें हमें ऐसा नहीं समझना चाहिए कि वो भी कभी रिएक्ट नहीं करेगा। तो ये नेचर का रिएक्शन है। तो नेचर को संभलते हुए जो भी स्थिति उप-, निर्माण होगी उसके साथ फाइट करने का जज्बा हम सब में आना काफ़ी महत्वपूर्ण है। दूसरी बात है कि ऐसे स्थिति में अमेरिका, यूरोप जो काफ़ी एडवांस कंट्रीज़ है, उनको भी इस महामारी का एहसास नहीं था और उन, उन्होंने प्रेडिक्ट नहीं किया था। तो एक अलर्ट सिस्टम और एक क्राइसिस अलर्ट एक मैकेनिज्म ये हमें डेवलप करना काफ़ी ज़रूरी है। और इसका आख-, मुझे इसका एहसास या इस कोई भी अगर डिज़ास्टर हो रहा है या कोई वैश्विक महामारी आ रही है, कोई पैंडेमिक आ रहा है, तो उसका अलार्मिंग बेल क्राइसिस के लिए एक सिस्टम सेट करना ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ऐसे समय में हम लोग घर पे बैठे हैं, हम लोग एक दूसरे को नहीं मिल रहे हैं, हम जो हर समय करते थे वो हम नहीं कर रहे हैं, पूरा जग रुका है, तो फिर अभी क्या? तो डिजिटल इकोनॉमी, तो डिजिटल इकोनॉमी को हमें, हमें सोचना पड़ेगा, उसको क्राफ्ट करना पड़ेगा।
अमेरिका में, यूरोप में और, और कंट्रीज़ में, हमारे देश में, हमारे राज्य में, हमारे शहर में ये डिजिटल इकोनॉमी किस तरीके से हम एजुकेशन में ला सके, हम महानगर पालिका शासन के माध्यम से लोगों को देने वाली इंफॉर्मेशन में ला सके, उसके बावजूद हम खुद का जो एम्प्लॉयमेंट है वो भी सर्वाइवल उसमें कैसे करे, उसकी क्राफ्टिंग काफ़ी विचार के साथ करना ये काफ़ी ज़रूरी है। तो एक नेचर को हमें ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। ऐसी और क्राइसिस अगर हो तो उसकी अलार्म सिस्टम है, उसका मैकेनिज्म है, उसके लिए हमें तैयार होना पड़ेगा। और आने वाले भविष्य में डिजिटल इकोनॉमी को हमारे जीवन में हमें क्राफ्टेड करके उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये तीन महत्वपूर्ण चीज़ें मैं आने वाले समय में सीखा हूँ और उसको और अच्छे तरीके से करने का प्रयास मेरा रहेगा।
शुक्रिया सर आपका वक्त देने और NMTV से बात करने। A very happy birthday to you in advance.